कभी बालों से तो कभी हाथ से मलाइका ने कैमरों स्छपाया अपना बिना मेकप वाला लुक बोईफिन अर्जन का पूर संग वेकेशन पर हुई रवाना मलाइका एरपूर्ट पर बिना मेकप पहुची थी आक्रिस यही वज़ा है कि वो बार-बार छुपा रही थी चेरा बिना मेकप आक्रिस को देख यूजर्स ने कर दिया च्रॉल लोगों ने कहा इनका बुढ़ापा आ गया है बॉलिवुट के हिट डिवा कहे जाने वाली मलाइका अरोडा का खबरों में बने रहना तो आम बात है उन्चास के उम्र में भी मलाइका ने खुद को इसकदर मेंटेन कर रखा है कि उन्हें देख कर अच्छे अच्छो के दिल की धड़कन थम जाए यो तो मलाइका आए दिन गौसिप्स की गलियारों का होट टापिक बनी ही रहती है कभी अपने चलने की स्टाइल के वजह से तो कभी बॉइफिन अर्जन कपूर के साथ एज डिफरेंस के वजह से वो ट्रॉलर्स के निशाने में रहती है लेकिन इस बार मलाइका पर ट्रॉलर्स के निशाना साथने की वज़ह कुछ होर ही है न चाल न उम्न इस बार मलाइका अपने बिना मेकप वाले लुक की वज़ह से हो गई है ट्रॉल जी हां मुंबई एरपोर्ट पर मलाइका को बिना मेकप के देख यूजर्स ने उन्हें जम कर ट्रॉल करना शुरू कर दिया है दरिसल बॉलिविड आक्टर अरजन कपूर को बुद्धवार रात अपनी गर्फ्रेंड मलाइका रोडा के साथ मुंबई एरपोर्ट पर स्पॉट किया गया इस दोरान मलाइका अपने नू मेकप लुक में मीडिया पैपराजी के कैमरों में कैद हुई ओवरसाइजड वाइट शिर्ट, ब्लाक पांट और बूट्स में उस्टाइलिश दिख रही थी हाला कि उन्हें देख ये साफ पता चल रहा था कि वो मिना मेकप के कैमरों में क्या धोने से कॉंशिस हो रही है मलाइका कभी अपने बाले से चेहरा चपाने की कोशिश करती हैं तो कभी अपने हाथ से चेहरे को कवर करती दिखाए दी रही है वहीं अर्जन कार्गो पांस, टीशर्ट और डेनिम होडी में नज़राए अब मलाइका का नू मेकप लोग देख लोग हिरान रह गए और मलाइका को ट्रॉल करने लगे जहां एक यूजर ने लिखा बुढ़ा पस साफ नज़र आ रहा है वहीं दूसरी यूजर ने लिखा बेटा मम्मी को गुमाने जा रहा है एक यूजर ने लिखा बिना मेकप के इतना कॉंचिस क्यों लग रही है हाला कि कुछ लोगों का कहना है कि अब अरजन और मलाइका को शादी कर लेनी चाहिए आपको बता दे मलाइका ने हाल ही में एक इंटरव्यो में अरजन को अपना सचा प्यार बताया था और कहा था कि वो दुबारा शादी कर सकती है हाला कि आए दिन दोनों अपने इलिशनशिप के वज़ह से च्रॉल भी होते रहते हैं मलाइका अरजन से 12 साल बड़ी हैं जिस वज़ह से कई लोगों को इनका रिष्टा पसंद नहीं आता लेकिन बिना जमाने की परवा कि ये दोनों खुलन खुला इश्क परमाते हैं वी टाउन के पाटी से लेकर वेकेशन में दोनों साथ जाते अकसर स्पॉट होते रहते हैं ये दोनों पिछल तीन साल से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं हाल ही में ये भी खबर आई थी कि दोनों 2023 में शादी कर सकते हैं हाला कि कपल की तरफ से इस बार किसी भी तरह का ओफिशल अनॉंसमेंट नहीं हुआ है बिना रिपोर्ट 824 कर दोनों प्योंते हैं